हेलो दोस्तों, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, हमारी जो है Hindi की क्लास क्या हो चुकी है, स्टार्ट हो चुकी है, जिसमें आज हम क्या पढ़ेंगे, समास। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो सभी एग्जाम में पूछेगा जो, ठीक है, UPP हो गया या फिर SSC GD हो गया, सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिए, चैनल को क्या करिए, सब्सक्राइब करिए। थोड़ा सा जो ट्रिक है उसको हम लोग देख लेते हैं, ठीक। समास शब्द का जो शाब्दिक अर्थ क्या होता है, उसका मतलब होता है संक्षेप। क्या होता है, संक्षेप होता है। जो लोग पहली बार चैनल पे विजिट हो रहे हैं, चैनल को भाई सब्सक्राइब कर लीजिए, थोड़ा सपोर्ट कर दिया करिए आप लोग जो है, ठीक है, बहुत संघर्ष करते हैं आप लोगों के लिए, ठीक। तो शेयर और सब्सक्राइब तो बनता ही है। चलिए आगे बताइए, समासिक शब्द को तोड़ना क्या कहलाता है, समास विग्रह कहलाता है, जिसे बताइए क्या, विद्यालय, क्या हो गया, विद्यालय, ठीक है, एक मिनट, क्या हो गया, विद्यालय, ठीक है, हमारा क्या हो गया, विद्यालय, ठीक, विद्या के लिए आलय, ठीक है, विद्या के लिए जब इसको तोड़ेंगे तो विद्या के लिए आलय, ठीक, कौन, तत्पुरुष समास आ जाएगा, ठीक। आगे चलिए, आगे बताइए, आगे क्या करा, समास के पदों को अलग अलग करने को कहा जाता है विग्रह। अगर अलग अलग कर दिए तो <coughs> देखिए वन रक्षक में पूछा हुआ है क्वेश्चन, अलग अलग करना क्या विग्रह कहलाता है, ठीक है। और जिस समास का पूर्व पद, मतलब पूर्व का मतलब पहला पद प्रधान हो, पूर्व पद जिसका प्रधान होता है वो अव्ययी भाव समास कहलाता है, ठीक है। और तत्पुरुष में उत्तर पद प्रधान होता है, तत्पुरुष में उत्तर पद होता है, और किस में होता है उत्तर पद बताइए, और किस में होता है, द्विगु में होता है, द्विगु में होता है और कर्मधारय में होता है, ठीक है, कर्म धारे में, ठीक, कर्मधारय में होता है, ठीक, ये चीज़ें याद होनी चाहिए। द्वंद्व समास में दोनों पद क्या होते हैं, प्रधान होते हैं, ठीक है, द्वंद्व समास में दोनों पद क्या होते हैं, प्रधान होते हैं। जिस समास का पूर्व पद तथा उत्तर पद गौण होता है, मतलब कोई तीसरा पद प्रधान होता है, वह क्या होता है, बहुव्रीहि होता है, क्या होता है, बहुव्रीहि होता है, ठीक। और जिसका पहला पद क्या संख्यावाची होता है और अंतिम पद क्या होता है, संज्ञा होता है, वो क्या होता है, द्विगु समास होता है, ठीक, याद रहेगा ना। चलिए आगे चलते हैं, थोड़ा सा संक्षिप्त में बता दिया गया, आगे चलिए अब क्वेश्चन देखते हैं जो पूछे हुए प्रतियोगी विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में क्या है पूछे गए। बताइए इनमें से कौन सा कथन पूरी तरह से, क्वेश्चन नंबर एक बताइए आप लोग, इनमें से कौन सा कथन पूरी तरह से तत्पुरुष समास से संबंधित है। क्या होता है, तत्पुरुष समास में पूर्व पद प्रधान होता है, बिल्कुल गलत है। पूर्व पद संख्यावाची होता है, बिल्कुल गलत है। इसमें प्रायः उत्तर पद क्या होता है, प्रधान होता है, बिल्कुल सही है। हमारा सी पार्ट क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, तत्पुरुष समास, ठीक है। तत्पुरुष समास हमारे में कौन सा सही, सी पार्ट क्या हो जाएगा, राइट। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू बताइए। जितने भी समास से क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में किसी भी एग्जाम में आए सब यहाँ हम कर लेंगे, ठीक। जिस समासिक शब्द में पूर्व पद और उत्तर पद, उत्तर पद गौण होते हैं, मतलब ना तो पहला पद ना ही दूसरा पद प्रधान होता है, कोई तीसरा पद क्या होता है, प्रधान होता है, उसे कौन सा समास कहा जाता है, तो उसे बहुव्रीहि समास कहा जाता है, ठीक है, बहुव्रीहि समास का। समास के कितने भेद होते हैं, तो समास के छः भेद होते हैं, ठीक है, मुख्य रूप से छः भेद होते हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप लोग बता दीजिए तीसरा।
अनुरूप में कौन सा समास है? अनु प्लस रूप में कौन सा समास है? बताइए, अनुरूप में कौन सा समास है? तो अनु प्लस रूप, अनु क्या है एक? अनु प्लस रूप, तो अनु क्या है एक? अव्यय है या अव्यय है, ठीक है, या उपसर्ग, तो अव्ययी भाव समास है, ठीक है। तीसरे में क्या है? अव्ययी भाव समास। नेक्स्ट बताइए चालीस चार का आमरण में कौन सा समास है? तो आमरण में आ क्या है? मरण है, आ क्या हमारा एक उपसर्ग है, तो हमारा बी पार्ट क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। नेक्स्ट बताइए क्वेश्चन नंबर सी, क्वेश्चन नंबर हम लोग बताइए आप लोग पांचवा, द्वंद्व समास में कौन सा पद प्रधान होता है? द्वंद्व समास में कौन सा पद क्या होता है? प्रधान होता है। बताइए द्वंद्व में, द्वंद्व में दोनों पद क्या होते हैं? प्रधान होते हैं। क्या होते हैं? दोनों पद हमारे क्या होते हैं? प्रधान होते हैं, ठीक है। जैसे राजा, ठीक, राजा रानी, राजा रानी, ठीक है, ये हमारा का एग्जाम्पल है, ठीक है, राजा रानी, तो दोनों पद क्या है इसमें? प्रधान है, ठीक, याद रहेगा ना। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, आप बीती में समास कौन सा है? आप बीती, क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो आप पर बीती, आप पर बीती, ठीक है, तो इसमें कौन सा समास? तत्पुरुष, ये क्या है? एक क्या है? परसर्ग है, परसर्ग है, ठीक है। कौन सा कारक है? अधिकरण, में पे पर अधिकरण कारक है, ठीक है, अधिकरण कारक है, तो अधिकरण कारक में हमेशा कौन सा? तत्पुरुष का पार्ट होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताइए, पद च्युत, पद से क्या हटा देना या च्युत कर देना हमारा कौन सा समास का एग्जाम्पल है? तो ये भी हमारा किसके? तत्पुरुष का है। पद से च्युत, पद से च्युत कर दिया गया मतलब हटा दिया गया, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? तत्पुरुष से के द्वारा जिसमें आता है। नेक्स्ट बताइए क्वेश्चन, हथकड़ी, हाथ के लिए कड़ी, तो क्या आ जाएगा? तब भी तत्पुरुष समास ही आएगा। हाथ के लिए कड़ी, हथकड़ी, तो क्या आएगा? तत्पुरुष समास आ जाएगा, ठीक है। आठवां का बी पार्ट। नेक्स्ट स्नेह मग्न, नौवां बताइए, स्नेह मग्न में कौन सा समास है? बताइए स्नेह मग्न में कौन सा समास है? जल्दी बताइए, स्नेह मग्न में कौन सा समास है? जल्दी बताइए भैया, फटाफट आप लोग बता दीजिए। जो लोग पहली बार चैनल पे विजिट हो रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए। हमारा टेलीग्राम चैनल है Indresh GS Classes नाम से, उसको भी आप लोग लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, ठीक है, वहाँ से ज्वाइन करिए और क्विज भी लगाइए, जो ज़्यादा से ज़्यादा क्विज पे भी आप लोग ज्वाइन कर लिया करिए, डेली क्विज होता है, ठीक। स्नेह मग्न में कौन सा समास है? तो ये हमारा कौन सा? तत्पुरुष समास है। स्नेह मग्न में तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट बताइए, कमल नयन में कौन सा समास है? कमल नयन, कमल नयन में कौन सा समास है? बताइए भैया। कमल के समान नयन, तो किसमें हो जाएगा? ये हमारा कमल नयन। अगर यहाँ कर्मधारय आता तो हमारा कर्मधारय, लेकिन क्या हो जाएगा यहाँ पे? बहुव्रीहि हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा? बहुव्रीहि। दसवां का क्या हो जाएगा? सी पार्ट। नेक्स्ट बताइए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह बताइए। जितना प्रैक्टिस आप करेंगे उतना ही आपका क्या हो जाएगा। हाई कोर्ट की जो एग्जाम है, वीडियो री एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हाई कोर्ट का एग्जाम आएगा उसमें भी Hindi आएगी पच्चीस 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 नंबर की, ठीक है। इंग्लिश भी रहेगी, GK GS, GK GS सुबह चल ही रही है, शाम को आप लोग पचास नंबर की तो तैयारी कम से कम करिए भैया, पचास नंबर की, पचास नंबर कहीं नहीं जाएगा आपका। मैथ की भी क्लास बहुत जल्दी स्टार्ट कर देंगे, देखते हैं तो, ठीक। आप लोग बस सपोर्ट तो बनाइए, सपोर्ट के, के बल पे ही हम भी चलेंगे। आप लोग देखेंगे ही नहीं तो कैसे काम चलेगा बताइए। जिन सामासिक शब्दों में पहला पद क्या होता है, संख्या को व्यक्त करने और विशेषण होता है, वे शब्द कहलाते हैं। बताइए ग्यारह का, तो ये हमारा कौन सा है? द्विगु समास है। क्या है? द्विगु समास होता है। क्या होता है? द्विगु समास होता है, ठीक। राज दरबार में कौन सा समास है? राजा का दरबार, तो क्या आ जाएगा? विग्रह कर लिया करिए तो हमारा क्या आ जाएगा? तत्पुरुष, संबंध तत्पुरुष समास है, ठीक है। नेक्स्ट बताइए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह बताइए, यथासंभव में कौन सा समास है? यथासंभव, जल्दी बताइए। तो यथासंभव, तो यथा क्या एक अव्ययी भाव समास है, क्योंकि क्या यथा एक अव्यय है, ठीक है। जिस क्वेश्चन नंबर चौदह बता दीजिए, जिस समास में पूर्व पद गौण तथा उत्तर पद प्रधान होता है वो कौन सा समास कहलाता है बताइए। तो हमेशा क्या कहलाता है? तत्पुरुष समास। उत्तर पद जहां प्रधान होगा वहां तत्पुरुष समास होगा। इसमें क्या होगा? पहला पद संख्यावाची होता है, द्विगु में क्या होता है? संख्यावाची होता है, ठीक। क्या होता है? संख्यावाची होता है, ठीक। और द्वंद्व में क्या होते हैं? दोनों पद क्या होते हैं? प्रधान होते हैं। बहुव्रीहि में कोई तीसरा पद क्या होता है? प्रधान होता है, ठीक। ये चीजें याद होनी चाहिए ए टू जेड आप लोगों को। क्वेश्चन नंबर पंद्रह बताइए, निम्न में कर्मधारय समास का उदाहरण कौन सा है? कर्मधारय का बताइए। अजन्म बिल्कुल नहीं है, सपरिवार, प्रिय सखा, काम चोर। बताइए पंद्रह का कौन सा हमारा राइट आंसर है? तो प्रिय सखा, ठीक है। प्रिय सखा क्या हमारा है? एक कर्मधारय समास है, ठीक है। इसमें एक विशेषण और एक विशेष्य होता है, ठीक, याद रहेगा ना। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप लोग सोलह बताइएगा। बताइए क्या कह रहा है? विदेश गमन, विदेश को गया हुआ, गिरि धारण, गिरि को धारण करने वाले को क्या बोलते हैं? तो यहाँ कौन सा हो जाएगा? देश विदेश, तो ये हमेशा द्वंद्व समास आ जाएगा, ठीक है। यथाशीघ्र क्या आ जाएगा? अव्ययी भाव समास है। विदेश गमन तो क्या आ जाएगा? तत्पुरुष आ जाएगा। और गिरिधर को क्या आ जाएगा? बहुब्रीहि। तो पहले का सेकंड, देखिए कहाँ कहाँ दिया है, फर्स्ट का सेकंड, दो ऑप्शन में दिया गया है, फर्स्ट का सेकंड फिर सेकंड का फर्स्ट, तो हमारा सी बी पार्ट में, ठीक है, बी पार्ट में है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट बताइए, परमेश्वर, परमेश्वर में कौन सा समास है बताइए। परमेश्वर में क्वेश्चन नंबर सत्रह बताइए, परम ईश्वर, बताइए। तो यहाँ क्या हमेशा कर्मधारय समास आएगा, ठीक है। नेक्स्ट बताइए क्वेश्चन नंबर एटीन, इसमें कुछ नहीं है, बस प्रैक्टिस है, इसमें और कोई थियरी पार्ट का है ही नहीं कि आपको थियरी पढ़ाई जाए समास में क्या, बस यही है। जितना प्रैक्टिस जितना प्रैक्टिस कर लेंगे समास में आप, जितने क्वेश्चन आपके सामने से गुजर जाएंगे प्रीवियस ईयर के जितने भी आए हुए हैं, वही क्वेश्चन रिपीट, दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट हर एक एग्जाम में आता है। जितना आप प्रैक्टिस कर लेंगे, जितने नए नए क्वेश्चनों को आप लगा लेंगे, जितने आपके सामने से क्वेश्चन गुजर जाएंगे, उतना ही आप लोगों को बेनिफिट है, ठीक है। दोस्तों ढाई सौ का ये क्वेश्चन मैं करा दूं जो है, अगर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए तो। मुंबई में गगनचुंबी इमारतें, गगन को चूमने वाली इमारत, गगन तो गगन चुंबी, ठीक है, ये क्या है, यहाँ पे कौन सा कर्मधारय है, ठीक, गगन को चूमने वाली, तो क्या हो जाएगा गगन चुंबी, ठीक है। तो आगे चलिए, क्या हो जाएगा अट्ठारह का, सॉरी गगन चुंबी, गगन को चूमने वाली ना, तो हमारा क्या आ जाएगा, तो क्या आता है को, कर्ता ने कर्म को, तो यहाँ क्या आ जाएगा कर्म तत्पुरुष आ जाएगा, ठीक है, गगन को चूमने वाली। नेक्स्ट चलिए क्वेश्चन नंबर आप लोग उन्नीस बताइए। बैलगाड़ी, तो बैल के लिए गाड़ी में कौन सा, के लिए, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, करण के बताइए करण किस में होता है, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संप्रदान दान देने के लिए में क्या होता है, के लिए होता है, ठीक है। नेक्स्ट बताइए बीस का, शास्त्र प्रवीण महाविद्यालय में पीताम्बर धारण करने आते हैं, पीताम्बर, तो बताइए पीताम्बर में कौन सा समास है। इस वाक्य में तत् अच्छा तत्पुरुष समास कौन सा शब्द है, तत्पुरुष, तो महाविद्यालय या फिर पीताम्बर धारण करके या शास्त्र, शास्त्र में प्रवीण, बताइए क्या है ट्वेंटी का, तो शास्त्र में प्रवीण, अधिकरण कारक में प पर, ठीक है, पीताम्बर में क्या बहुव्रीहि है, ठीक है। नेक्स्ट, देशभक्ति में कौन सा समास, तो देश के लिए भक्ति, कौन सा समास, तत्पुरुष समास, देश के लिए भक्ति, देश के लिए हमारे अंदर क्या है, भक्ति कूट कूट के भरी हुई है, ठीक है, देश के लिए भक्ति, तो तत्पुरुष समास हो जाएगा ट्वेंटी वन का। चलिए ट्वेंटी थ्री बताइए, पंचवटी, पांच वटों का समूह क्या कहलाता, पंचवटी कहलाता, लेकिन यहाँ पे बहुव्रीहि है तो हमारा बहुव्रीहि पे प्रायिकता दी जानी चाहिए, ठीक है। पंचवटी तो एक ही है, कई तो है नहीं, जो संसार में एक ही है उसमें हमेशा जो बहुव्रीहि समास होगा, ठीक है। तो हमारा क्या आ जाएगा ट्वेंटी थ्री का, वैसे तो डी पार्ट यहाँ होना चाहिए, बट वीडियो वीडियो री एग्जाम में जो वीडियो वाले एग्जाम में इसको बहुव्रीहि माना गया था, वैसे मेरे ख्याल से यहाँ अगर ऑप्शन दिया तो हमेशा डी होना चाहिए, ठीक है, डी तो हम लोग दोनों को प्रायिकता देते हैं, ठीक है। यूपी ट्रिपल सी आयोग कुछ भी मान सकता है भाई, उसका बात अलग है, ठीक है। चलिए, कौन सा अधिकरण तत्पुरुष समास नहीं है, बताइए। अधिकरण जिसमें में प पर आता है वो अधिकरण होता है। धर्म से भ्रष्ट, धर्म भ्रष्ट, धर्म में भ्रष्ट तो होगा ही, धर्म पुरुषों में उत्तम, ये तो बिल्कुल सही है। कुल में श्रेष्ठ, ये भी है जो हमारा अधिकरण है। देश में आटन, अटन, देश में अटन, बताइए देश के लिए अटन या देश में अटन, देश बताइए कौन सा हो जाएगा, इन दोनों में बताइए ए और सी में क्या होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देश में अटन होगा, ए धर्म से भ्रष्ट होगा, धर्म से भ्रष्ट होगा। तो ये हमारा कौन सा नहीं है ये पूछा है, तो हमारा ए पार्ट राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट बताइए, नीलांबर शब्द में कौन सा समास है? नीला है जिनका अंबर, तो बहुव्रीहि है नहीं, तो इसलिए हमारा कर्म धारय हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ क्या है एक विशेषता बता रहा है नीला, अंबर की विशेषता क्या है, नीला है, ठीक है। समास के पदों को अलग अलग करने को क्या कहा जाता है? विग्रह कहलाता है, ठीक है, विच्छेद नहीं कहलाता है, विग्रह। संधि को अलग अलग करना संधि विच्छेद कहलाता है। कृत अकृत में कौन सा समास है बताइए, कृत अकृत में कौन सा समास है? तो यहाँ भी अव्ययी भाव समास है। क्या है? अव्ययी भाव समास है। ट्वेंटी सेवन का अव्ययी भाव कर्मधारय, बताइए जल्दी, कृत अकृत में कौन सा समास है? किया वे किया, बताइए कर्मधारय है या कृत अकृत में कौन सा समास है? ट्वेंटी सेवन का, तो यहाँ तो भाई सी पार्ट दिया है, मेरे कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा है वाला क्वेश्चन, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है, देख के मैं इसको बताऊंगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, वचना अमृत, वचन में अमृत, वचन रूपी अमृत, सॉरी वचन रूपी अमृत, ट्वेंटी एट का क्या आ जाएगा? सी पार्ट हमारा राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट बताइए ट्वेंटी नाइन, अव्ययी समास का उदाहरण है। अव्ययी जो समास है उसमें धर्मा धर्म जो हमारा क्या है, इसी तरह से मैंने उसको भी कृत अकृत्य को भी किया था, धर्म अधर्म, देखिए सेम टू सेम है, कृत अकृत्य, तो अव्ययी भाव ही समास होना चाहिए उसमें भी, ठीक है, इससे हमें पता चलता है कि अव्ययी भाव ही समास होना चाहिए, ठीक। ट्वेंटी नाइन का देखिए, ट्वेंटी नाइन का क्या हो जाएगा जल्दी बताइए, ट्वेंटी नाइन का अव्ययी भाव समास है, धर्म अधर्म में जी नहीं, ठीक, क्या आ जाएगा पल पल में आएगा, ठीक है। नेक्स्ट चलिए, आज मुझसे गलतियां हो रही हैं पता नहीं क्यों, ठीक है। प्रतिमान में कौन है? अव्ययी भाव समास, इसको कुछ देखने की जरूरत नहीं। चलिए ट्वेंटी थर्टी वन बताइए, हमें यथाशक्ति दान कर देना चाहिए, यथाशक्ति, यथाशक्ति में कौन सा है? तो अव्ययी भाव समास है, ठीक है। थर्टी वन में क्या है? अव्ययी भाव समास है। नेक्स्ट चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप लोग बताइए, पीताम्बर में कौन सा समास है? पीला है जिसका अंबर, ठीक, तो हमारा क्या है? बहुव्रीहि समास है। पीताम्बर में समास है, इसमें भी अंबर की परिभाषा क्या है? पीताम्बर, यहाँ नहीं दिया बहुव्रीहि, तो इसलिए हमारा क्या हो जाएगा? कर्मधारय समास आ जाएगा। नेक्स्ट चलिए, गौशाला में कौन सा समास है? गाय के लिए शाला, तो क्या हो जाएगा? गौशाला, तत्पुरुष समास है, ठीक। नेक्स्ट बताइए, मृत्युंजय, मृत्यु को जीतने वाले को क्या क्या बोलते हैं? मृत्युंजय, तो थर्टी फाइव का कौन सा है? तो सी पार्ट, बहुव्रीहि। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर, देखिए टेट, UP tet में भी पूछे हुए क्वेश्चन है। चौराहा में कौन सा समास है? चार राहों का समूह क्या होता है? द्विगु समास होता है, ठीक। नेक्स्ट बताइए थर्टी सेवन, किस समास में कोई पद प्रधान नहीं होता? किस समास में कोई पद प्रधान नहीं होता, मतलब तीसरा पद प्रधान होता है, तो बहुव्रीहि में होता है। UP tet दो हज़ार चौदह अट्ठारह सबके हैं क्वेश्चन।
पांच नदियों के समूह को किस नाम से जाना जाता है बताइए। पांच नदियों का जहाँ समूह होता है पंचनद बोलते हैं या पंजाब बोलते हैं या बोलिए क्या बोलते हैं, तो पंजाब बोलते हैं, ठीक। क्या बोलते हैं? पंजाब बोलते हैं। नेक्स्ट बताइए, अगला क्वेश्चन चलती है, आई चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आप लोग बताइए थर्टी नाइन। निम्नलिखित में से चार विकल्पों में से दिए गए शब्दों को सही समास वाला विकल्प पहचानिए। चक्रधर, चक्र को धारण करने वाला, चक्र धारण किया जिसने उसे बोलते हैं चक्रधर, तो क्या आ जाएगा ए पार्ट, ठीक। तो आज का लास्ट क्वेश्चन हमारा, बाकी बचे हुए क्वेश्चन को हम लोग कल करेंगे, ठीक। चलिए बताइए क्वेश्चन नंबर चालीस, निम्नलिखित में से चार विकल्पों में दिए गए शब्द के सही समास वाला विकल्प चुनिए। दशानन, दस हैं आनंद जिसके, दस हैं आनंद जिसके, उसको बोलते हैं दशानन, ठीक है। तो हमारा क्या जाएगा, दस हैं आनंद जिसके, ठीक है, आंगन होगा ये, ठीक। तो हमारा डी पार्ट। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो बताइएगा, इसकी अगली वीडियो आएगी उसमें भी साठ क्वेश्चन हम कराएंगे, ठीक है। अगर आप लोग ऐसे सपोर्ट अगर बनाएंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग कराएंगे, ठीक है। तो आप लोगों को अगर वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसको भी क्या करिए, ज्वाइन कर लीजिए टेलीग्राम चैनल को। आज के लिए इतना ही, जय हिंद, जय भारत।